नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजन और आप देख रहे हैं three minutes guide with your everyday guide, जहां पर मैं आपको थ्री मिनट्स की एक छोटी सी गाइड देता हूं। I am sure ये गाइड आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल जरूर रहेगी। Mutual Funds की जितनी भी कैटेगरीज हैं, for example large cap, mid cap, small cap, multi cap, sectoral mutual funds, इन सभी कैटेगरीज में से flexi cap mutual fund category अकेली ऐसी कैटेगरी है जिसमें अपनी इन्वेस्टमेंट्स करने के बहुत से बेनिफिट्स हैं। बेनिफिट्स जैसे कि diversification, एक ही म्यूचुअल फंड के थ्रू आप तीनों ही कैटेगरीज में अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर पाते हैं, यानी कि लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप। आपको इन तीनों ही कैटेगरीज के डिफरेंट सेक्टर्स का एक्सपोजर मिल जाता है। सेकंड चीज आती है lower risk. Flexi cap mutual funds का एलोकेशन वैसे तो तीनों ही कैटेगरीज में रहता है, लेकिन इनका मेजर एलोकेशन लार्ज कैप के अंदर होता है, यानी कि आपका रिस्क यहाँ पर कंपैरेटिवली लो रहता है। यानी कि अगर मार्केट में गिरावट आती है तो यहाँ पर आपको नुकसान होने की उम्मीद कम होती है कंपेयर टू अदर कैटेगरीज जैसे कि मल्टी कैप या फिर मिड कैप या फिर स्मॉल कैप। तीसरी चीज आती है कंसिस्टेंट रिटर्न्स, यानी कि लेस वोलेटिलिटी। अब क्योंकि मेजर एलोकेशन लार्ज कैप के अंदर होता है तो यहाँ पर इसका एक एक्स्ट्रा बेनिफिट ये भी है कि flexi cap mutual fund less volatile होते हैं, यानी कि मार्केट में जब भी अप्स एंड डाउन्स आते हैं तो उन अप्स एंड डाउन्स का ज्यादा फर्क flexi cap mutual funds पे नहीं पड़ता। ये एकदम से बहुत ज्यादा हाई या फिर एकदम से बहुत ज्यादा लो नहीं जाते हैं। चौथी चीज आती है बेटर रिटर्न्स। बेटर रिटर्न्स का मतलब हमेशा हाई रिटर्न्स नहीं होता। बेटर रिटर्न्स का मतलब है कि जो भी रिस्क आपने उस म्यूचुअल फंड पे या फिर अपनी इन्वेस्टमेंट्स पे ली है, उस रिस्क के मुकाबले में कंपैरिजन में आपको कैसे रिटर्न्स मिल पा रहे हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मुझे इन्वेस्टमेंट्स की दो चॉइसेस मिलती हैं, एक चॉइस ऐसी है जहां पर मुझे कभी-कभी हाई रिटर्न्स मिल रहे हैं लेकिन मेरा रिस्क वहां पर हाई है, वहीं दूसरी तरफ एक चॉइस ऐसी है जहां पर मुझे कंसिस्टेंट रिटर्न्स मिल रहे हैं लेकिन मेरा रिस्क वहां पर कम है, तो मैं ऑब्वियसली उस चॉइस के साथ जाऊंगा जहां पर मेरा रिस्क लो है और मुझे कंसिस्टेंट रिटर्न्स मिल रहे हैं, क्योंकि मुझे अपनी इन्वेस्टमेंट्स लॉन्ग टर्म के लिए करनी है और लॉन्ग टर्म में कंसिस्टेंट रिटर्न्स ही आपकी हेल्प करते हैं। अब रिटर्न्स की बात हो ही रही है तो पांचवा और आखिरी पॉइंट हमारे पास आता है रिटर्न्स का। तो जब मैंने पांच different flexi cap mutual funds के रिटर्न्स निकाले, यानी कि वो Flexi Cap Mutual Fund जो फंडामेंटली अच्छे Mutual Funds हैं, जब मैंने इन Mutual Funds के पिछले टेन इयर्स का सीएजीआर निकाला, उन सीएजीआर का जब मैंने एवरेज किया तो इन सभी का एवरेज निकल के आया 18.95% यानी कि 19%। वहीं दूसरी तरफ जब मैंने सेम चीज करी लार्ज कैप Mutual Funds के साथ, मैंने पांच लार्ज कैप Mutual Funds निकाले, उनके पिछले दस साल का सीएजीआर निकाला, उन सीएजीआर का मैंने एवरेज निकाला, तो इनका एवरेज सीएजीआर निकल के आया 17.51% का। यानी कि Flexi Cap Mutual Funds ने लार्ज कैप Mutual Funds के मुकाबले ज्यादा बेहतर रिटर्न जनरेट करके दिए हैं पिछले दस साल के ड्यूरेशन में, जो कि एक बड़ा ड्यूरेशन है। तो अगर कोई investor आज के टाइम पे मुझसे ये कहे कि यार मुझे बस एक ही म्यूचुअल फंड में अपने पैसा इन्वेस्ट करना है, एक मतलब बस एक ही म्यूचुअल फंड होना चाहिए, बस मेरा रिस्क यहाँ पर कम होना चाहिए, मुझे रिटर्न्स यहाँ पर लगातार मिलने चाहिए, कंसिस्टेंट मिलने चाहिए और मुझे जो रिटर्न्स मिलने चाहिए वो लार्ज कैप से थोड़े से ज़्यादा रिटर्न्स होने चाहिए, तो मेरा यहाँ पर क्या सजेशन होगा, क्या जवाब होगा, ये आप समझ ही गए होंगे। अगर आज की ये छोटी सी गाइड आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करके मुझे बताइए और हाँ, जाते जाते चैनल को SCRIBE करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट गाइड में। Thank you for watching.